तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका टेक्निकल वर्क यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों अगर आपका Heater ठंडी हवा दे रहा है, गर्म हवा नहीं दे रहा है, तो इस टाइप की जो प्रॉब्लम आती है उसे कैसे ठीक करना है इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जैसे कि आपको यहाँ पर Heater दिखाई दे रहा है, हम जब पहले वाले स्विच को ऑन करते हैं इससे क्या है, जो ब्लोअर होता है वो ऑन हो जाता है, फ़ैन ब्लोअर ऑन हो जाता है और इससे पता चलता है जो इसका थर्मोस्टेट है वो ठीक है। और इसी के बाद हम दूसरे वाले वार्म वाले स्विच को ऑन करते हैं, इससे क्या है आधे एलिमेंट को सप्लाई मिल जाती है। अगर इस केस में भी हमारा जो Heater है वो ठंडी हवा दे रहा है तो इसका मतलब या तो स्विच में प्रॉब्लम है या फिर एलिमेंट में प्रॉब्लम है। और जब तीसरे हॉट वाले स्विच को ऑन करते हैं, इस केस में भी अगर हमारा जो Heater है वो ठंडी हवा दे रहा है तो इसका मतलब यही हो सकता है या तो स्विच में प्रॉब्लम है या फिर इसके एलिमेंट प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से प्रॉपर सप्लाई नहीं मिल पा रही है एलिमेंट को और जिसकी वजह से हमारा ये जो Heater है वो ठंडी हवा दे रहा है। तो यहाँ पर हमें चेक करना है। सबसे पहले आपको यहाँ दिखाते हैं, यहाँ पर आपको ऊपर एक फ़ैन ब्लोअर दिखाई दे रहा है, इसी के साथ आपको यहाँ पर स्विच के कनेक्शन दिखाई दे रहे हैं। जो पहला वाला स्विच होता है वो यहाँ पर जैसे ही हम ऑन करते हैं यहाँ पर ये ब्लोअर के साथ कनेक्ट रहता है, फ़ैन ब्लोअर के साथ कनेक्ट रहता है और इसी की जो वायर है एक इंडिकेटर के साथ कनेक्ट रहती है। तो आ, पहले वाले को ऑन करते हैं यहाँ पर इंडिकेटर और इसका फ़ैन ब्लोअर चालू हो जाता है। इसी के साथ हम दूसरे वाले स्विच को ऑन करते हैं जिसमें वार्म लिखा हुआ है। इससे क्या होता है, आधे एलिमेंट को सप्लाई मिलती है। इससे क्या है, ये वाला जो होता है वो मिनिमम टेम्परेचर के लिए हम यूज़ करते हैं और जो तीसरा वाला हॉट वाला है वो मैक्सिमम टेम्परेचर के लिए यूज़ करते हैं। तो हमें चेक कर लेना है यहाँ पर जो हमारा स्विच है वो ख़राब तो नहीं, जिसकी वजह से एलिमेंट को प्रॉपर सप्लाई नहीं मिल पा रही है। तो इसे चेक करने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर देखिए मैंने स्विच को ऑफ कर दिया और इसके वायर को हम कनेक्ट कर देते हैं। देखिए इसके वायर को मैंने लगा दिया है। अब पहले वाले स्विच को ऑन करते हैं, देखिए यहाँ पर इसका जो फ़ैन है वो चल गया है और इसी के साथ इंडिकेटर चल गया है। तो यहाँ पर दूसरे वाले स्विच को ऑन करते हैं। इसके बाद हमें क्या करना है, टेस्टर की सहायता से स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल पर चेक करना है। तो यहाँ पर जो दूसरा वाला वार्म वाला स्विच था इस पर हम टेस्टर लगाते हैं। यहाँ पर देखिए जो टेस्टर है वो जल रहा है, इससे ये पता चलता है यहाँ पर जो स्विच है वो ठीक है। अगर यहाँ पर टेस्टर नहीं जलता इसका मतलब ये होता कि जो स्विच है वो ख़राब है, जिसकी वजह से प्रॉपर सप्लाई एलिमेंट को नहीं मिल पा रही है। बट जब यहाँ पर हम चेक करते हैं इसे ये टेस्टर जल रहा है, इसका मतलब स्विच ठीक है, यहाँ से सप्लाई एलिमेंट को जारी हो सकता है, एलिमेंट की तरफ से वायर निकली हो, इसकी वजह से हमारा एलिमेंट काम नहीं कर रहा है। देखिए यहाँ पर तीसरे वाले हॉट वाले स्विच को चेक करते हैं तो यहाँ पर भी टेस्टर जल रहा था, तो यहाँ से जो सप्लाई है वो एलिमेंट की तरफ जा रही है, बट फिर भी हमारा जो Heater है वर्क नहीं कर रहा है, ठंडी हवा दे रहा है। इसके बाद हमें क्या करना है, जितने भी एलिमेंट में वायर कनेक्ट है उसको चेक करना है। तो सबसे पहले हम बीच वाले स्विच के वायर को चेक करते हैं। देखिए यहाँ पर बीच वाले स्विच का जो वायर है वो यहाँ पर एलिमेंट से अंदर की तरफ कनेक्ट है, जो कि ऊपर वाले टर्मिनल पर कनेक्ट हो रखा है, वो आपको दिखाई दे रहा है। देखिए इस साइड से हम देखते हैं, यहाँ पर जो बीच वाला स्विच है वो हीट जो एलिमेंट इसमें कनेक्ट हो रखा है Heater का, देखिए इस साइड कनेक्ट हो रखा है। आपको चेक कर लेना है यहाँ पर वायर को थोड़ा सा खींच के कि यहाँ पर वायर तो नहीं निकली है जिसकी वजह से एलिमेंट को सप्लाई नहीं मिल पा रही है। अगर यहाँ से वायर निकली हुई है तो आपको क्या करना है, इस वायर को दोबारा यहीं पर जॉइंट कर देना है। यहाँ पर जॉइंट करने के लिए आपको क्या करना है, ऊपर यहाँ पर नट दिखाई दे रहा है, आपको यहाँ से खोल लेना है। उसके बाद इसको, इसके वायर को अच्छी तरह से जॉइंट करके फिर नट को टाइट कर देना है। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर जो बीच वाली वायर है वो यहाँ पर न्यूट्रल सप्लाई के लिए कनेक्ट हो रखी है, जिससे दोनों के साइड के एलिमेंट को सप्लाई मिल जाती है, न्यूट्रल सप्लाई। वो भी चेक कर लेना, वायर ना निकली हो। और इसी के साथ में जो हॉट वाला स्विच है तीसरा वाला, इसकी जो वायर कनेक्ट है वो नीचे के साइड कनेक्ट हो रखा है। देखिए ये वाला जो एलिमेंट दिखाई दे रहा है यहाँ पर ये हॉट वाले स्विच की वायर कनेक्ट हो रखी है, इसको भी चेक कर लेना वायर को खींच के कि यहाँ पर वायर ना निकली हो। अगर यहाँ पर वायर निकली है तो आपको इसको भी ज्वाइन करना है, या फिर आप ये कर सकते हैं, आपको ये जो ऊपर थर्मोस्टेट के ऊपर जो ये पॉइंट दिखाई दे रहा है, जो दो स्क्रू लगे हुए दिखाई दे रहे हैं, इसको खोल लेना है। और इसी साइड में दूसरे साइड भी दो स्क्रू लगे होते हैं, इसको यहाँ से खोल लेना है। इसके बाद आपको खोलने के बाद ये ऊपर वाला कवर निकाल देना है और नीचे जो एलिमेंट से वायर निकले हैं उसको वहीं पर वापस नट खोल के वापस उसे टाइट कर देना है, लगा के वायर को लगा के टाइट कर देना है। उसके बाद ऊपर वाले कवर को लगा देना है। वायर को आपको अच्छी तरह से टाइट करना है, लूज़ कनेक्शन ना हो, नहीं तो जैसे ही आप स्विच ऑन करेंगे तो स्पार्किंग होगी और फिर वायर दोबारा जल जाएगी, तो आपको चेक कर लेना है। तो दोस्तों इस टाइप से आप अपने Heater को ठीक कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी Heater को ठीक करने में प्रॉब्लम आ रही हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना, इस बेल आइकन को प्रेस कर देना जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।